Hello everyone, welcome और वेलकम बैक। तो आज हम बात करेंगे online gaming addiction के बारे में, जिसने कि चिल्ड्रन को वायलेंट बना दिया है, इवन क्राइम तक करने पर मजबूर कर दिया है। इस न्यूज़ को पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, पर उससे पहले आपने जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दें। एक केस सामने आया है जिसमें एक लड़के ने साढ़े चार लाख अपने घर से चोरी करे सिर्फ गेम्स में लगाने के लिए। और सेकंड केस में तो हद हो गई, क्योंकि लड़का अपनी ही माँ को मारने के लिए निकल पड़ा क्योंकि उसको गेम्स के लिए पैसे चाहिए थे। और ऐसे केसेस आपको हज़ारों मिल जाएंगे। किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के स्पेशल क्लिनिक के जो एक्सपर्ट्स हैं, जहाँ पे ये एडिक्शंस, online एडिक्शंस को ट्रीट करा जाता है, उन्होंने बताया कि सेवरल केसेस रिपोर्ट करे जाते हैं एवरी मंथ, जिनमें किड्स को देखा जाता है, बच्चों को देखा जाता है वायलेंट टर्न होते हुए, यानी कि वो वायलेंट हो जाते हैं because of such gaming addictions. जो साइकाइट्री डिपार्टमेंट के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं आदर्श त्रिपाठी, उन्होंने बोला कि वीकली बेसिस पर आठ से दस केसेस आते हैं हमारे पास ऐसे बच्चों के जो कि online gaming addiction के शिकार हैं। और सबसे जो वरीसम बात है, जो फैक्ट है इस चीज़ का, वो ये है कि इसका कोई एंड ही नहीं है, कोई अंत ही नहीं है। आप एक लेवल क्लियर करोगे, आपको दूसरा चैलेंज दे दिया जाएगा और ऐसे ही आपको इस चीज़ों का addiction हो जाता है और आप सोशली एलियनेटेड हो जाते हो, यानी कि society से फिर आप अलग हो जाते हो, उनसे बातचीत नहीं करते हो, सिर्फ अपने में ही लगे रहते हो। सिर्फ वायलेंट होने तक सीमित नहीं हो जाती, इवन यूथ सुसाइड भी कमिट कर रहे हैं gambling डेट्स में आकर। यानी कि जैसा कि मैंने अभी बोला, अलग-अलग लेवल्स आपके सामने लेके आए जाते हैं, अलग-अलग चैलेंज दिए जाते हैं और फिर जो बच्चे होते हैं वो पैसा उधार ले लेकर भी गेम्स में लगाते हैं, उसे हार जाते हैं अपेरेंटली, और उसके बाद जब उनके पास कोई रास्ता नहीं रहता तब वो सुसाइड कमिट कर लेते हैं। ये कुछ टाइम पहले की न्यूज़ है, Madras High court ने ये स्टेटमेंट दी थी कि यूथ को ट्रैप कर रही है online gambling और कुछ हमें कुछ जो गेम्स हैं उनको बैन कर देना चाहिए और जो बाकी हैं उनको रेगुलेट करने के लिए कोई अथॉरिटी होनी चाहिए, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को रेगुलेट करने चाहिए, जैसे कि पोकर है, रमी है, इनको रेगुलेट करो। और ये रिसेंट न्यूज़ है कि तमिलनाडु ने बैन भी लगा दिया है जो गेम्स ऑफ चांस है, यानी कि जो सट्टेबाजी वाले गेम्स होते हैं और gambling पर। बहुत सारे गेम्स पर तमिलनाडु में बैन लगाया गया और बहुत सारे रेगुलेट करने के लिए अथॉरिटी बनाई गई और जो बैन लगा वो रमी और पोकर जैसे गेम्स पर भी लगा। And it is high time बाकी स्टेट्स भी आगे आकर ऐसी कोई रेगुलेशन अथॉरिटी बनाए या फिर बैन लगाए, जो भी नेसेसरी स्टेप्स हैं वो लिए जाएं ताकि यूथ और ज़्यादा ट्रैप ना हो online gaming addiction में और उन्हें अपने अच्छे और बुरे का फ़र्क समझ में आ सके। So this was the news for you guys. I hope you loved it. If you did, please give it a thumbs up and subscribe to my channel, and I'll see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.